गुड मॉर्निंग बच्चों, आज का टॉपिक है ब्रेग समीकरण या क्रिस्टलों का एक्स किरण अध्ययन। तो बच्चों, इस टॉपिक में हमें क्या करना है कि जैसे हमारे पास बहुत सारे क्रिस्टल होते हैं और उन क्रिस्टलों में बहुत सारी परतें पाई जाती हैं। तो इन परतों के या किन्हीं भी दो परतों के बीच में कितना डिस्टेंस होता है, उस डिस्टेंस को निकालने के लिए हमें हमें क्या करना पड़ता है कि ब्रेग समीकरण का यूज़ करना पड़ता है। तो यहाँ पे कैसे निकालते हैं कि जैसे हमारे पास कोई भी क्रिस्टल जालक है, उसके ऊपर हम क्या प्रभावित करते हैं, क्या डालते हैं, इसमें एक्स किरणें डालते हैं और एक्स किरणों के प्रभावित के द्वारा हमें इस क्रिस्टल में किन्हीं भी दो फलकों के बीच में डिस्टेंस का पता लगता है या पता लगाया जा सकता है। तो इससे पहले वाले हमने क्लासों में पढ़ा है कि कोई भी जो हमारे पास क्रिस्टल जालक होता है, वो उस क्रिस्टल जालक में अवयवी कण इस प्रकार व्यवस्थित रहते हैं कि एक अवयवी कण अन्य कणों को क्या करता रहता है, स्पर्श करता रहता है। तो इसी प्रकार हमारे पास ये बहुत सारे जो अवयवी कण हैं, ये आपस में इस प्रकार व्यवस्थित हैं कि एक जो अवयवी कण एक दूसरे दो कणों को स्पर्श कर रहा है, तो यहाँ पे एक परत का निर्माण होता है। किसका निर्माण होता है? परत का निर्माण होता है। और हमने ये भी पढ़ा था कि जो हमारे पास क्रिस्टलीय जालक होते हैं उनमें अवयवी कण को हम किसी बिंदु के द्वारा प्रदर्शित करते हैं। अब ये बिंदु कोई आयन हो सकता है, कोई परमाणु हो सकता है या कोई भी अणु हो सकता है, ठीक है। तो ऐसे ही हमारे पास जो अवयवी कण होते हैं वो आपस में इस प्रकार व्यवस्थित रहते हैं और अनेक परतों का क्या करते हैं, निर्माण करते हैं। तो अब हमें क्या करना है, इन परतों के बीच में क्या करना है, अंतराल का या डिस्टेंस का पता लगाना है। तो जैसे एग्जाम्पल के लिए हमारे पास ये फर्स्ट परत है, तो इस फर्स्ट परत के हमें सिर्फ अवयवी कणों को एक बिंदु के रूप में या हम कह सकते हैं सिर्फ इनके केंद्र को प्रदर्शित करना है। तो हमारे पास सबसे पहले है परत वन यानी कि लेयर फर्स्ट है, ठीक है। उसका अवयवी कण हमारे पास ये अवयवी कण है, इसी प्रकार ये दूसरा अवयवी कण है और इसी तरह बहुत सारे जो अवयवी कण हैं वो एक आपस में जुड़कर एक परत का निर्माण करते हैं। ये हमारे पास जो परत बनी है ये है हमारे पास परत नंबर फर्स्ट है। तो यहाँ पे ये सारे के सारे कण इस प्रकार अटैच है, ये है परत नंबर फर्स्ट। इसी तरह हमारे पास जो लेयर नंबर टू है उसके जो अवयवी कण होंगे वो इस प्रकार प्रेजेंट होते हैं। ये हमारे पास है लेयर नंबर टू। तो इसी तरह किसी भी क्रिस्टल जालक में बहुत सारी लेयर पाई जाती हैं। तो जैसे एग्जांपल और लेते हैं, इसमें लेयर नंबर क्या हमारे पास एन, एन का मतलब कितने भी हो सकते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास क्या है, ये उसकी एक लेयर है।
और अब हमें क्या करना है, इन लेयर के बीच में क्या निकालना है, डिस्टेंस निकालना है। तो एग्जाम्पल के लिए कि जो ये फर्स्ट लेयर है और ये जो सेकंड लेयर है, इनके बीच में जो डिस्टेंस है उस डिस्टेंस को मान लिया क्या हमने, डी मान लिया, ठीक है। तो जो भी हमारे पास क्रिस्टल जालक हैं उनकी किन्हीं भी दो क्रमागत तलों के बीच की जो दूरी है वो हमारे पास क्या है, डी है। अब हमें क्या करना है, एक्चुअल में इस डी दूरी को बताना है कि वास्तव में ये डी दूरी है क्या। तो यहाँ पे क्या करते हैं कि इसके ऊपर हम एक्स किरण पुंज को प्रवाहित करते हैं। एक्स किरण को क्या करते हैं, पुंज को प्रवाहित करते हैं। एक्स किरण क्या होती है, इस क्रिस्टल जालक के यहाँ पे सतह पर टकरा के या तो परावर्तित हो जाती हैं और कुछ जो आपके पास इसमें एक्स किरणें होती हैं वो इसके अंदर तक क्या होते हैं, प्रवेश कर जाती है। तो यहाँ पे एग्जाम्पल के लिए हमारे पास एक एक्स किरण को हमने क्या करवाया, आपतित कराया। तो ये जो एक्स किरण है ये हमारे पास आपतित एक्स किरण है और ये इस तल के साथ थीटा कोण का क्या करती है, निर्माण करती है। जब ये जो पर आपतित एक्स किरण है ये फर्स्ट तल के इस किरण से टकराती है तो उतने ही कोण पर आप परावर्तित हो जाती है जितने कोण पर इसने क्या किया था, आपतित हुई थी। तो ये थीटा कोण से आई थी इसमें, यानी कि इसका आपतन कोण कितना था, थीटा, थीटा था इसमें। इसी तरह इसका परावर्तन कोण भी क्या होगा, थीटा होगा, ठीक है। इसी तरह एक और दूसरी परत, सॉरी एक और दूसरी जो हमारे पास एक्स किरण है उसको क्या कराते हैं, आपतित कराते हैं। तो ये एक्स जो किरण होती है ये इसके दूसरे तल तक प्रवेश करती है और दूसरे तल के कणों के बीच में, सॉरी कणों के ऊपर टकराकर यहाँ से परावर्तित हो जाती है। तो ये यहाँ से क्या हो गई, इसमें परावर्तित हो गई इसमें ऐसे, ठीक है। तो ये हमारे पास आपतित किरण है एक्स वाली इसमें और ये है परावर्तित किरण, ठीक है। अब हमें क्या करना है, यहाँ पे इन दोनों किरणों के तरंग दैर्ध्य की सहायता से हमें क्या करना है, यहाँ पे इनकी दूरी निकालनी है। तो यहाँ पे क्या होगा, देखो हमारे पास ये जो हमारे पास दोनों दोनों जो हमारे पास किरणें हैं गामा, ये दोनों दो, ये जो दोनों हमारे पास एक्स किरणें हैं, इसमें क्या करना है, इनके अंतराल में, यानी कि जब इनको आपतित कराते हैं तो इनके द्वारा तय की गई दूरी के अंतराल को हम ज्ञात कर लेते हैं और उस अंतराल के द्वारा ही हम क्रिस्टल जालक के किरणें भी दो तलों के बीच में दूरी का पता लगाते हैं। तो यहाँ पे अंतराल ज्ञात करना है इसमें, यानी कि इस किरण और इस किरण के दोनों के बीच में कितना अंतराल है, इसमें कौन सा, इसमें पथ का अंतराल की बात कर रहे हैं, इसमें कितना पथ का अंतराल है, ठीक है। तो उस पथ के अंतराल को ज्ञात करने के लिए हम क्या करते हैं, पहले इस किरण को हम पीछे की तरफ बढ़ाते हैं, यानी कि इस पॉइंट को इससे मिलाते हैं।
ठीक है, इसी वाले इस पॉइंट को यानी कि इससे मिलाते हैं। तो इनका अगर नामकरण की बात करें तो ये हमारे पास है इसमें ए, ये हमारे पास है बी, और ये जो हमारे पास मूल पॉइंट है इसको क्या मान लिया हमने, ओ मान लिया। ठीक है, तो ओ ए, ओ ए आपतित एक्स किरण है, ओ बी परावर्तित एक्स किरण है, जो कि तल के साथ कौन से कितने का कोण बना रही है, थीटे का कोण बना रही है, इसमें थीटा कोण है। इसी तरह हमारे पास नेक्स्ट है सी और नेक्स्ट हमारे पास डी, और ये क्या हो जाएगा, ओ डैश हो जाएगा। ठीक है, तो हमें क्या करना है, इन दोनों के पथों का अंतर निकालना है। तो यहाँ पे हमने ओ को यहाँ से मिलाया और इसमें यहाँ से मिलाया। तो ये जो हमारे पास नेक्स्ट पॉइंट है इसको नाम दिया हमने एल, और इसको क्या नाम दिया इसमें, एम नाम दिया। ठीक है, एल एम नाम दिया, सॉरी इसको ये हमारे पास एम पॉइंट है और ये एल एम और ये क्या हमारे पास एन पॉइंट है। ठीक है, इसको हमने ये मान लिया। अब हमें क्या करना है, अब हमें इस डिस्टेंस को निकालना है, क्योंकि अगर हम बात करें किसकी, एक्स किरण ए और ओ की बात करें तो इस, इस, इस किरण के द्वारा जो तय की गई दूरी और नेक्स्ट हमारे पास है सी और एम के द्वारा इतनी तय की गई दूरी दोनों में कैसी है, समान है। इसी तरह इन दोनों की जो दूरी है यहाँ तक, यहाँ तक कैसी है, समान है। तो चेंज किसमें आया, इसमें चेंज आया। तो हमें क्या करना है, अब इस डिस्टेंस को निकालना है। जब हम इस डिस्टेंस को निकाल लेते हैं तो हमारे पास जो इन क्रिस्टलों में जो परत होती है उनके बीच में डिस्टेंस आ जाएगा। तो यहाँ पे नेक्स्ट हम क्या करते हैं कि ओ को मिलाते हैं एम से। जब ओ को एम से मिलाते हैं तो हमारे पास दो प्रकार के त्रिभुज प्राप्त होते हैं। दो प्रकार के त्रिभुज प्राप्त होते हैं, कौन-कौन से हैं, जिसमें से फर्स्ट हमारे पास त्रिभुज है, फर्स्ट हमारे पास त्रिभुज है, यहाँ से देखो ओ एल एम। तो यहाँ पे नेक्स्ट हम जो हमारे पास फर्स्ट त्रिभुज है वो है ओ एल एम, और जो दूसरा हमारे पास त्रिभुज है वो हमारे पास है ओ एन एम। ठीक है, अगर हम बात करें यहाँ पे डिस्टेंस की तो यहाँ पे तो यहाँ पे हमारे पास जो ये दूरी है कौन सी, ओ और एम, ये हमें मालूम है ये दूरी कौन सी है, डी दूरी है, क्योंकि दोनों के बीच में जो परत है इनके बीच में अंतर कितना है, इसमें डी है। ठीक है, तो अब हमें क्या करना है, यहाँ से एल और एम का और एम और किसका, एन का हमें क्या करना है, मान निकालना है। तो यहाँ पे अगर हम फोकस करेंगे तो ये हमारे पास कोण कितने का है, थीटा डिग्री का है और ये जो पूरा एंगल है ये कितने का है, 90 डिग्री का है। तो इस एंगल की अगर हम बात करते हैं तो ये एंगल हमारे पास आता है 90 माइनस थीटा, क्या आता है, 90 माइनस थीटा आता है, ठीक है। इसी तरह अगर हम बात करें इस वाले कोण की, ऐसे की, ठीक है, तो ये कौन सा है, 90 डिग्री का है। ये हमारे पास कोण कितने का है, 90 माइनस थीटा, तो ये कितने का बचा है, थीटा। तो यानी कि जो हमें इस समय दो त्रिभुज प्राप्त हुए हैं ये वाले इसमें, एक फर्स्ट हमारे पास ओ, नेक्स्ट है एम और नेक्स्ट है एन। ये जो हमारे पास है ना ये वाला एंगल, ये कितने डिग्री का आया है, थीटा डिग्री का है इसमें, ठीक है। इसी तरह हमारे पास जो सेकंड त्रिभुज है कि ये हमारे पास सेकंड त्रिभुज है, इसके इसके नाम हमारे पास है ओ, नेक्स्ट है एम और एन, और इनके बीच में भी कैसा एंगल है, थीटा डिग्री का एंगल है, ठीक है। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं कि इसके अगर इसकी वैल्यू निकालते हैं तो हमारे पास एक होता है साइन थीटा, ठीक है, ये पढ़ा होगा ना इसमें आपने इसमें कि यहाँ पे लाल बटे कक्का, लाल बटे कक्का, तो यहाँ पे हमें किसका वैल्यू पुटअप करनी है, साइन थीटा की, ठीक है। तो लंब बटे क्या होगा यहाँ पे, कर्ण। तो यहाँ पे हमारे पास ये यहाँ पे <clears throat> अगर लंब की बात करें तो लंब हमारे पास क्या है, एल एम है, और ये हमारे पास क्या है इसमें, कर्ण है इसमें, ठीक है। तो यहाँ पे आ गया लंब बटे कर्ण, तो लंब हमारे पास क्या है, एल एम है, और कर्ण क्या हमारे पास में, ओ एम, ठीक है। इसी तरह हमारे पास इस त्रिभुज की बात करें तो साइन थीटा, तो साइन थीटा में हमारे पास आ जाएगा इसमें वही लंब बटा कर्ण है इसमें। तो यहाँ पे लंब हमारे पास क्या है, हमारे पास इसमें लंब <clears throat> लंब है एम एन, तो यहाँ पे है एम एन लंब है, और ये कर्ण क्या हमारे पास में कि ओ और एम, ठीक है। अब इनकी वैल्यू पुटअप करते हैं तो यहाँ पे आएगा <clears throat> sorry यहाँ पे आएगा हमारे पास साइन थीटा बराबर एल एम, तो यहाँ पे एल एम की दूरी तो हमें निकालनी है, तो ये हो गया L M upon O M, O M की दूरी कितनी है, डी है। इसी तरह हमारे पास साइन थीटा एम एन की दूरी तो हमें क्या करनी है, निकालनी है, और ओ एम की बात करें तो सॉरी ओ एम की बात करें तो यहाँ पे दूरी कितनी है, डी। अब हम क्या करते हैं, इसका पक्षांतर करते हैं, तो यहाँ पे हमारे पास आएगा L M is equal to D sine theta. इसी तरह हमारे पास M N is equal to D sine theta. अब हमें यहाँ पे क्या करना है इसमें कि जो भी हमारे पास डिस्टेंस है ना, ये वाला डिस्टेंस, इसको निकालना है। तो डिस्टेंस कौन सा निकालना हमें, एल एम और किसका निकालना है, एन का। तो यहाँ पे टोटल डिस्टेंस जो हमें निकालना है वो है हमारे पास में कि एल एम दूरी, ये वाली दूरी इसमें, ठीक है, प्लस नेक्स्ट हमारे पास इसमें एम और एन। अगर इन दोनों को आपस में जोड़ दिया जाता है तो हमें इन दोनों तलों के बीच में, यानी कि दोनों किरणों के बीच में दूरी का अंतराल मिल जाएगा और इस अंतराल के द्वारा हम क्या पता लगा सकते हैं, इसमें इसके बीच का डिस्टेंस पता लगा सकते हैं। तो एल एम इन दोनों की वैल्यू पुटअप करते हैं। तो एल एम की वैल्यू क्या हमारे पास, D sine theta plus D sine theta, इन दोनों की वैल्यू पुटअप की तो यहाँ पे हमारे पास आ जाएगा टू डी साइन थीटा। क्या आ गया, टू डी साइन थीटा। अब यहाँ पे हमारे पास जो दोनों किरणें हैं, ठीक है, इनके बीच में अगर हम डिस्टेंस की बात करें तो डिस्टेंस हमारे पास निकल के आता है इसमें कि <clears throat> जो भी हमारे पास लैम्बडा है उसका बहुसमाकलन निकल के आता है, यानी कि जो डिस्टेंस है वो निकल के आता है एन लैम्बडा निकल के आएगा। एन लैम्बडा का मतलब एन, एन हमारे पास क्या होते हैं, इसमें नंबर होते हैं, यानी कि जो भी हमारे पास डिस्टेंस है, जो यानी कि जो लैम्बडा है उसका या तो एक गुना होगा या दो गुना होगा या तीन गुना होगा इसमें, ठीक है। तो हम हमारे पास एक फॉर्मूला आ गया इसमें कि N lambda is equal to two D sine theta. तो यहाँ पे हमारे पास एन क्या है, एन हमारे पास डिजिट होते हैं, जो लैम्बडा है ये क्या है, तरंग दैर्ध्य है, ठीक है। और यहाँ पे हमारे पास टू डी, डी डिस्टेंस है और ये क्या है, साइन थीटा। तो हमारे पास दो साइंटिस्ट थे जिनमें से फर्स्ट हमारे पास इसमें है कि डब्लू डब्लू एच ब्रेग और सेकंड साइंटिस्ट है डब्लू एल ब्रेग। इन दोनों ने क्या किया था कि जो एक्स किरण है उसके तरंग दैर्ध्य दैर्ध्य यानी कि लैम्बडा और किसी भी क्रिस्टल के दो फलकों के बीच में जो डिस्टेंस है उनमें एक समीकरण, एक संबंध प्रतिस्थापित किया था और जिस समीकरण को क्या कहते हैं, ब्रेग समीकरण के नाम से जाना जाता है। तो ये जो समीकरण है ये हमारे पास क्या है, ब्रेग समीकरण।
ठीक है, तो इस अब हम क्या कर सकते हैं भाई कि जैसे हमारे पास ये कोटि वगैरह कौन सी लेयर की पूछता है उसके बारे में एन की वैल्यू रख देंगे, पुटअप कर देंगे। लैम्बडा की वैल्यू आपको गिवन मिलेगी, ठीक है। डिस्टेंस अगर आपको निकालना है, साइन थीटा की वैल्यू ये भी आपको क्या मिलेगी इसमें, गिवन मिलेगी इसमें, या आपको एंगल दिया हुआ मिलेगा तो आपको वैल्यू निकालनी है, ठीक है। तो ये था हमारे पास क्या ब्रेग समीकरण या क्रिस्टलों का एक्स किरण अध्ययन। तो इसकी सहायता से हम किसी भी क्रिस्टल में दो क्रमागत फलकों के बीच में जो डिस्टेंस होता है उसको क्या कर सकते हैं, ज्ञात कर सकते हैं, ठीक है। अब इसके कुछ न्यूमेरिकल हैं, अब वो न्यूमेरिकल करते हैं। तो बच्चों इसके ऊपर एक एग्जाम्पल है जो कि 2012 में आया हुआ है कि जैसे हमारे पास है एक क्रिस्टल से प्रथम कोटि, तो यहाँ पे हमारे पास यानी कि प्रथम कोटि का मतलब ये लेयर की बात कर रहे हैं एन, यानी कि एन की वैल्यू आपको दे रखी है, क्या होगी एन की वैल्यू वन हमारे पास। तो प्रथम कोटि का विवर्तन two twenty seven point eight degree के कोण पर, तो हमें ये थीटा की वैल्यू दे रखी है, ठीक है। तो थीटा हमारे पास, जैसे हमारे पास यहाँ पे थीटा है, थीटा थीटा हमारे पास कितना है, twenty seven degree point eight हमारे पास, ठीक है, मिनट इसमें। अब इस यहाँ पे उपयोग में सॉरी के कोण पर बनाया जाता है। यदि उपयोग में ली गई एक्स रेज का तरंग दैर्ध्य है, यानी कि हमें लैम्बडा दिया गया है, यह है two point two nine into ten की पावर एट सेंटीमीटर दे रखा है। तो जालक का अंतराल यानी कि आपको क्या निकालना है, यहाँ पे डिस्टेंस निकालना है। तो ब्रैग समीकरण क्या थी बच्चों हमारे पास, N lambda is equal to two D sine theta, ये हमारे पास क्या थी, ये ब्रैग समीकरण थी। अब हमें क्या करना है, इनके वैल्यू पुटअप करनी है। तो यहाँ पे हमारे पास आ गया कि एन, एन का मतलब जैसे हमारे पास कोटि है, सबसे कोटि हमारे पास, और ये किसकी बात कर रहा है, प्रथम की बात कर रहे हैं। एन की वैल्यू क्या हो जाएगी, फर्स्ट हो जाएगी। तो यहाँ पे एन इज इक्वल टू क्या आ गया, वन आ गया हमारे पास। एल वेवलेंथ है, वेवलेंथ गिवन है, डिस्टेंस फाइंड करना है, और साइन थीटा कितना थीटा हमारे पास इसमें ट्वेंटी सेवन पॉइंट एट इसमें, तो हमें डी की वैल्यू पुटअप करनी है, सॉरी फाइंड करनी है। तो डी इज इक्वल टू ये हो जाएगा हमारे पास, ये सारी यूनिट का होगी इसमें नीचे चली जाए इसमें, तो ये हो जाएगा N lambda is equal to two sine theta. अब हमें क्या करनी है, वैल्यू पुटअप करनी है। तो एन की वैल्यू हमारे पास क्या है बच्चों, वन है। लैम्बडा, लैम्बडा क्या हमारे पास two point two nine into ten की पावर एट नेक्स्ट <coughs> सॉरी अब नेक्स्ट हमारे पास टू इंटू साइन थीटा, तो साइन थीटा, थीटा हमारे पास कितना है भाई यहाँ पे ट्वेंटी सेवन पॉइंट एट, ठीक है। तो ये आपको याद रखना बच्चों कि sine twenty seven degree point eight जो मिनट है उसकी जो वैल्यू होती है ज़ीरो पॉइंट फोर फाइव सिक्स होती है, ज़ीरो पॉइंट फोर फाइव सिक्स। अब इसकी वैल्यू पुटअप करते हैं तो ये आ गया one into two point two point two nine into ten की पावर एट। तो अब साइन थीटा बाई साइन की वैल्यू कितनी है हमारे पास, ये zero point four five six, ठीक है। आगे भी होता है इसमें, यहाँ पे आता है टू, यह हो गया टू हमारे पास, ठीक है। अब इसको दो से मल्टीप्लाई करते हैं तो यहाँ पे दो से मल्टीप्लाई करेंगे, इसको वन से मल्टीप्लाई किया तो कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा, तो two point two nine into ten की पावर एट, इसको तो हमने टू से मल्टीप्लाई किया तो zero point nine one two four. इसको सोल्व करते हैं तो वैल्यू आती है two point five into ten की पावर माइनस एट सेंटीमीटर। तो ये हमारे पास क्या आ गई, डिस्टेंस आ गई, ठीक है। तो इसी तरह आप क्या कर सकते हो, कोई भी अगर न्यूमेरिकल दे आपको दे रखा है तो कोटि, कोटि का मतलब ध्यान रखना वो किसकी, किसकी वैल्यू आपको गिवन है, एन की वैल्यू गिवन है, ठीक है। और कौन आपको एंगल दिया हुआ मिलेगा, उसकी वेवलेंथ है वो आपको दी हुई मिलेगी। आपको क्या करना है, फॉर्मूला अप्लाई करना है। तो ये जो समीकरण है, ये फॉर्मूला है, इसको ब्रेग समीकरण के नाम से जानते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ये फॉर्मूले में आपको वैल्यू पुटअप करनी है और आंसर क्या करना है, फाइंड करना है। तो बच्चों इसी प्रकार का एक एग्जाम्पल हमारे पास और है, और इस एग्जाम्पल में दे रखा हमारे पास कि zero point zero point five eight angstrom, तो यहाँ पे हमारे पास लैम्बडा दिया गया है, ठीक है। तो लैम्बडा की वैल्यू क्या है, zero point five eight angstrom वाली एक्स वाली एक्स किरणें जब 5.9 के पृष्ठ पर स्पर्शी, 5.9 के पृष्ठ स्पर्शी से, यानी कि ये आपको ये कहना चाहता है कि जैसे कोई हमारे पास जो किरण है ना, वो इतने स्पर्श मतलब इतने एंगल से क्या कर रहा है, वहाँ पे स्पर्श कर रहा है किसी। जैसे एग्जाम्पल के लिए मैं कह दूँ इसमें कि कोई भी किरण है ये 60 डिग्री पर किसी पृष्ठ को स्पर्श करता है, तो 60 डिग्री का मतलब है कि यहाँ पे ये जो एंगल है ना, ये वाला एंगल कितना है, 60 डिग्री का है इसमें, क्लियर है। तो यहाँ पे ये जो आपको 5.9 है ये दे रखा आपको थीटा, तो थीटा की जो वैल्यू है वो हमारे पास है 5.9, ठीक है। तो ये कर रहा है स्पर्शी है, स्पर्शी मतलब जैसे जो हमारे पास एक्स किरण है वो इतने डिग्री कोण पर क्या कर रही है, स्पर्श कर रही है, ये कहना चाह रहा है आपसे।
तो ये हमारे पास थीटा की वैल्यू आ गई इसमें, तो यहाँ पे आएगा साइन थीटा। तो थीटा की वैल्यू क्या हमारे पास 5.9। जब इस साइन इस थीटा की वैल्यू अगर हम देखते हैं इसमें तो जो वैल्यू प्राप्त होती है वो है 0.103। ठीक है, इसी तरह हमारे पास नेक्स्ट दे रखा है कि प्रथम कोटि, तो यानी कि एन की वैल्यू हमारे पास क्या है, वन है। ठीक है भाई, प्रथम कोटि के लिए पूछ रहे हैं तो एन की वैल्यू क्या है हमारे पास, फर्स्ट है इसमें। तो अब अब क्या करना है, एन ए क्रिस्टल के 200 तलों के लिए, तो यानी कि जो हमारे पास डिस्टेंस है वो 200 तलों के लिए निकालना हमें। तो यहाँ पे हमारे पास क्या होगा इसमें कि ब्रेग समीकरण क्या होता है, N lambda is equal to two D sine theta. तो यहाँ पे ब्रैग समीकरण का यूज़ करना है, तो हमें किसकी वैल्यू फाइंड करनी है, डी की वैल्यू फाइंड करनी है ना। तो डी इज इक्वल टू इसी नीचे आ जाएगा, तो ये हो जाएगा N lambda upon two sine theta. अब यहाँ पे जो डिस्टेंस निकालना है ना, वो आपको किसके लिए निकालना है, टू हंड्रेड तलों के लिए। तो इसको लिख सकते हैं डिस्टेंस जिसमें टू हंड्रेड तल इसमें। ठीक है, तो ये आ जाएगा एन, एन की वैल्यू क्या हमारे पास में, या इसकी वैल्यू आप पुटअप करना, तो ये आ गया two hundred, sorry D two hundred is equal to आ गया N lambda upon two sine theta. तो यहाँ पे हमारे पास आपको क्या करना है, अब इसमें इनकी वैल्यू पुटअप करनी है, एन की वैल्यू गिवन है, लैम्डा की वैल्यू गिवन है, साइन थीटा की वैल्यू गिवन है, तो वैल्यू गिवन जो वैल्यू है इनको पुटअप करके इनका आंसर फाइंड करना। तो बच्चों ये था हमारे पास में ब्रैग समीकरण, या हम इसको कहते हैं इसमें क्रिस्टलों का एक्सकिरणों के द्वारा अध्ययन। तो क्रिस्टलों में किन्हीं भी दो अक्षों के बीच में अगर आपको डिस्टेंस फाइंड करना होता है तो हमें किसका यूज़ करना पड़ता है, ब्रैग समीकरण का। ठीक है, तो ये हमारे पास था टॉपिक क्या, ब्रैग समीकरण था।